चलिए यारों जिन्दिगी बहुत संघर्ष है चलिए याप विवर अधर टॉपिक ऑफ म्यूच्वल फंड म्यूच्वल फंड का टॉपिक हमारा चल रहा था इस टॉपिक के अंदर हमने लास लेक्षर में एने वी के बारे में बात की एक बहुत ईजी कंसेप्ट हमें समझ म की आएं नेट असेट वैल्यू फर काले जहाहन पे हम हमारे मूच्वल फंड के साड़े असेट को एड कर लेते हैं जहाँ पे हम मार्केली फॉल फंड को भी दिया अगर प्रहों को प问 तुर ये यह प्यूच्वा हर पैसा बचा तो हर एक उनिट होल्टर को कितना मिलेगा divided by number of units एक दम easy है चालो अब आगी की बाता रही है next topic that is expense ratio यहां तक इसके पहले हम कल डिसकास कर चुके थे आज हम expense ratio पे जा रहे है expense ratio is nothing it is the fees charged by the scheme to manage investors money जहां से समझेंगे इसे management expense भी कहते है इसे management expense भी कहते है कि आज अगर mutual fund आज अगर मैं mutual fund चला रहा हूं तो मेरा भी तो कुछ benefit होना चीए मैं क्यों चला रहा हूं दुनिया के लिए नहीं चला रहा तो there is going to be some fees which I am going to charge fund manager कुछ तो salary लेगा उन सब को fund manager की salary trustees की salary यहां पर जो भी हमारा खर्चा आ रहा है जो भी bill पे करना है आपको हमने पढ़ाता ने एक दो तरह की mutual fund होते हैं एक direct एक regular regular के अंदर आप किसको appoint करते हैं distributors को तो distributor को भी कोई fees commission देना पड़ेगा यह सब जो भी mutual fund के खर्चे हैं उन्हें कहा जाता है expense ratio आज हम अगर किसी mutual fund में invest करते हैं अगर हम किसी mutual fund में invest करते हैं तो हम यह सोच के invest करते हैं हाँ कोई problem ही नहीं है वहाँ पे invest करते हैं पैसा बढ़े गई rather than we invest in the mutual fund let those people rather than we investing directly in the market let those people invest in the market लोग एकदम comfortably mutual fund में invest कर देते हैं और government भी mutual fund को promote कर रही है कभी डर लगता है कि कहीं हमें बेफकूफ बनाने का तरीका तो नहीं है हमें बेफकूफ बनाने का तरीका तो नहीं है कि पता चला मैंने क्या किया आज एक mutual fund इसीच में पास 10,000,000 रुपए आ गये अब मैं साल बर यह 10,000,000 रुपए का इंवेस्ट कर रहा हूं और मैं खुद लेता हूं 50,000 रुपए महीने की सालरी मैंने डिसाइड कर लिया यह fund मैं manage कर रहा हूं तो मैं 50,000 महीने की salary लुँगा मैं 10,000,000 रुपए इंवेस्ट कर रहा हूं और साल बर में मेरी salary कितनी हो गई है 6,000,000 रुपीज 50,000 रुपए मेरी salary कितनी हो जाएगी 6,000,000 रुपीज यह तो आप बेफकूफ बन गए न साल एंड हुआ year end पे उज़ग 10,000,000 रुपए का investment था उनमें से 6,000,000 रुपए मेरी salary है 4,000,000 को मैंने invest कर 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 के 10,000,000 भी कर दिया 10,000,000 भी कर दिया तो आपको तो आपका basic money वापिस मिला है न और मैं नहीं कर भाया 4,000,000 को double कर कर के भी मैंने 8,000,000 कर दिया तो भी आपका तो नुकसान हो गया सरी तो बहुत risky चीज है यह तो बहुत risky चीज है यह तो expense ratio हर एक mutual fund देख नहां पड़ेगा यह तो अभी तक आपने पड़ाएं नहीं आपने अभी तक तो यही बोला था कि mutual fund में invest करो अच्छा है अगर इसी बारों से mutual fund में invest कर देंगे तो यह तो expense ratio कौन देखेगा और आप मानिए यह तो हम CS के student है या फिर कोई commerce student है तो उसको थोड़ा समझेगा भी सही आचे रहे market में तो normal लोग भी mutual fund में invest करते हैं तो there SEBI took a lead ध्यान से SEBI Act में SEBI के जो object है हमारे दिमाग में clear है न protect promote regulate तो SEBI took a lead to protect the investor wherein SEBI brought in a provision के भाई साब expense ratio का मतलब पहले बताओ expense ratio का मतलब होता है कि जो भी खर्चा mutual fund charge करेगा बले distributor की salary, trustee की salary, fund manager की salary हमारा जो भी खर्चा है SEBI took a lead and SEBI created a restriction on the overall amount SEBI ने इस total amount पे ले आया एक restriction sir total amount पे किस प्रकार का restriction लाया हम देखेंगे एक दिमाराम से ध्यान से for actively managed equity scheme for actively managed equity scheme the total expense ratio allowed under the regulation regulation मतलब SEBI की जो regulation है is 2.5 percent for the first thousand CR 2.25 percent on the next 300 CR 2 percent for the subsequent 300 CR 1.75 percent for the balance AUM AUM बोले तो asset under management asset under management कि यह जो हमने पैसा रेस किया है हम securities में invest करें तो हमारा asset under management कितना है sir यह क्या पढ़ा रहा है बहुत complicated हो रहा है एकदम हारा हम से there are two questions which needs to be answered there are two questions which needs to be answered the first question is what do you mean the first question is what do you mean by expense ratio expense ratio को लेकर आपको दो चीज़े समझ में आनी चाहिए what do you mean by expense ratio what is the limit on expense ratio what do you mean by expense ratio what is the limit on expense ratio तो पहले बात करते हैं what do you mean by expense ratio expense ratio means the fees charged by the scheme to manage investor money the fees charged by the scheme कि आप लोग आज mutual fund में invest किया तो जो आप से fees charge की जा रही है जो overall खर्चा mutual fund खुद का लगा रहा है वो कहा जाता है expense ratio it contains fees paid to trustee, registrar and transfer agent custodian हमारा auditor और भी लोग है आजाओ एक्सेटर ये क्या बहुत बढ़या asset management expense जो कि fund manager चार्ज करते है asset management company चार्ज करती है commission pay to distributor other selling expense including advertisement expense हम mutual fund के लिए advertisement लगा रहे है holding लगा रहे है वो खर्चा expenses on investor communication account statement dividend redemption charges warrant ये जो भी और हमारा खर्चा उनको हमको भी redemption दे रहे है हम उनको कभी dividend declare कर रहे है वो सब कर्चा listing fees mutual fund को हमको list कराना पड़ता है कौन से वाली mutual fund को open ended या close ended close ended has to be mandatory list sir हमें याद करना पड़ेगा क्या नई open ended में listing की जरूरत है क्या उसमें mutual fund खुद रही है yes उनकी depository fees देनी पड़ेगी और service tax देना पड़ेगा इन सब को मिलाकर कहा जाता है expense ratio ये सब के पहली चीज़ तो हमारे जितने भी लोग काम कर रहे है उन सब की salary होगी न fees paid to trustee, share transfer agent, auditor, registrar, custodian हमारा asset management company को जो हमने expense दिया, पैसा दिया वो distributor को जो पैसा दिया वो जितने लोग काम कर रहे हैं उन सब का पैसा उसके बाद में जो हमारे list कर रहा है तो listing का पैसा depository के पाथ लेगा, depository का पैसा service fees जो हमें देनी, service tax देना हो देगा दूसरा investor communication जो हमने बता है न हमें हर month के end में क्या बनाना है फैक्ट शीट बनानी है, फैक्ट शीट बनाने का खर्चा कोई accountant तो रखना बढ़ेगा ना बनाने के लिए तो ये सब जो खर्चा है this is in all, known as expense ratio, अरे कहने का मतलब है आज लोग mutual fund को पैसा दे रहे हैं वो पैसा asset management company invest कर रही है, लेकिन पूरा पैसा invest नहीं कर सकती न, कुछ तो उनका खर्चा भी है तो उस खर्चे को कहा जाता है expense ratio उस खर्चे को कहा जाता है expense ratio, SEBI has kept a limit on this expense ratio SEBI ने इस expense ratio पे एक limit लगा दिये, कि सुनो भाई साब इससे ज़्यादा आप खर्च नहीं कर सकते इससे अद आप खर्च नहीं कर सकते वरना पब्लिक का बेफकूफ बना रहे हैं उनका पैसा पूरे expense के नाम पे ले रहे हैं तो इससे अद आप खर्च नहीं कर सकते हैं क्या limit है वो समझने की कोशिश कर रहे हैं आराम से limit is based on asset under management ठीक है sir limit is based on asset under management कि अगर आपका asset under management इतना इतना है तो उसके उपर इतना इतना आप चार्ज कर सकते हैं ध्यान से बात करेंगे maximum allowed expense ratio मुझे बताइए asset under management first line में उसके वास में कुछ लिखा है कुछ average weekly ऐसा कुछ लिखा हुआ है क्या लिखा है देखो average weekly net assets एक दमारा हम से asset under management का मतलब होगा average weekly net asset asset मतलब asset under management यह जो asset word उसके है इसका मतलब asset under management तो इसका मतलब होगा average weekly net asset under management सर यह ऐसे क्यों किया है आरे क्योंकि जो आपके net asset under management है वो तो हमेशा change होते रहते ना वो तो change होते रहते हैं तो भी जरूरी थोड़ी पूरा का पूरा पैसा हमेशा आपका invested ही रहेगा पूरा पैसा invested ही रहेगा कभी आपने कोई security को बेच दिया अब आपका 8 lakh ही invested है 2 lakh आपका cash में तो वह 8 lakh हो गया asset under management फिलाल for the timing उसके आद में आपने 1 lakh रुपए और invest कर दिया फिर आपने की security को बेच लिया So the point is the total asset under management keeps on changing keeps on changing तो ठीक है सर हम लेंगे average of weekly net asset under management सर नहीं समझ रहा कहने का मतलब है कि overall all of the year में आप देखेंगे आपकी कितने weeks होते हैं एक year में कितने weeks होते हैं 52 weeks 52 weeks हो गए हर एक week का asset under management लेंगे आप कि first week का asset under management था 10 CR, second week का था 12 CR, third week का था 10 CR, fourth week का था 8 CR, fifth week का था 12 CR तो हर एक week का asset under management लेंगे उन सबको total करेंगे और divide by 52 करेंगे, so that will give you average weekly net asset under management Are you understanding? सर कैस का calculation exam में आ सकता है? नहीं, सिर्व आपको डरना नहीं कभी है average weekly net asset ले लिया और उसका divide कर लिया 52 से, तो average weekly net asset आ गया तो इस से आपको पता चलके है कि साल भर में on an average आपका कितना asset invested था, are we clear here? अब उस पर limit पढ़ रहे हैं, अब जो पढ़ा रहा हूँ वो आपके काम का है, अब जो पढ़ा रहा हूँ वो आपके काम का है, चलो average weekly net asset under management के उपर limit है, क्या लिखा है आप लोग खुद अगर उसको इंटर्प्रेट करेंगे तो भी सही है, on the first on first 100 CR, कितना allowed है? 2.5% allowed है, 2.5% of average net, average weekly net asset, ऐसा, तो हम यहाँ पर AUM लिख देते हैं, असर under management हो, कैसे calculate करेंगे? Average weekly net asset, तो मतलब हो गया, अगर मान लीजिए हमारे mutual fund ने 80 CRE invest किया है, कितना invest किया है? 80 CRE, तो 80 CRE का 2.5% is the maximum amount, जो कि आप अपने खर्चे के लिए ले सकते हो, बाकी 97.5 आपका invest होना चाहिए, Are you understanding? 97.5% आपका होना चाहिए, invest, मान लेते हैं, हमारे mutual fund ने 100 करोडी खटा किया है, 100 करोडी खटा किया है, तो आपको अपना पूरा खर्चा है ना mutual fund का, वो 2.5 CR के अंदर manage करना है, उससे ज्यादा आप खर्चा नहीं कर सकते हैं, समझ में आ रहा है, तो ये लिमिट से भी नहीं पूट कर दी है, ताकि कल को कोई प्रॉब्लम ही नहीं हो, क्योंकि mutual fund सादा खर्च कर रहता है, खुद के fund manager को salary दे नहीं सकते, there is a limit given under mutual fund regulation, that maximum expense ratio can be 2.5% of the average of the asset under management. फिर्स वाला समझ में आ है कि क्या कह रहा हूँ, फिर तो बागी सब लट डूट, next 300 पे कितना लिखा है, उसके subsequent 300 पे, और उसके बाद में अगर कुछ balance और भी है भाई साब, 1.75%, अरे यह है जैसे कि tax में slab rate होती है न, उसी तरह से, कि मान लीजिए मेरा mutual fund जो है न, वो total invest कर रहा है 1000 CR, मेरा mutual fund total invest कर रहा है 1000 CR, तो इस 1000 CR पे सर मेरा maximum हम खर्चा कितना कर सकता हो मैं calculate करके बता हो न, सुनो कैसे होगा, पहले 100 पे, next 300 पे, next 300 पे, बचा कितना, 300 बचा ना कर दो, इसका 2.5%, इसका 2.25%, इसका 2%, इसका 1.75%, यह हर एक का यह पे लाएंगे और यह जो total आ जाएगा, यह हो जाएगा total expense ratio allowed, are you understanding, सर यह 1000 हमारा mutual fund manage कर रहा है 1200 CR, तो यह हो जाएगा, लास वाला 500, हमारा कर रहा है 1800, तो इस तरह से यह balance बढ़ता रहेगा न, और उस पे 1.75 CR, so this is how a mutual fund का maximum expenditure is calculated, एक mutual fund इस जादा खर्चा नहीं कर सकता, एक mutual fund इस जादा खर्चा नहीं कर सकता, not allowed, and now don't you feel we are secured, के हाँ भई, अब हम secured है, हमारा पैसे का maximum यह जो, maximum है 2.5 है, 2.5, 2.25, और इस तरह से यह maximum खर्चा होगा, इस जादा खर्चा कर ही, नहीं सकता, are you understanding, और दूसरी चीज़ और कर दिये इन्होंने, यह तो हो गया, ठीक है सर, अगर मान लीजे, mutual fund सिर्फ debt securities में invest कर रहा है, अगर mutual fund invest कर रहा है, सिर्फ मातर के वल, debt securities में, debt securities समझते हैं, debentures, fixed income yield, equity में invest नहीं कर रहा है, सिर्फ invest कर रहा है, debt securities में, तो तो इतना भी allowed नहीं है, तो उन्होंने हर एक जो limit है न, उसको कम कर दी 0.25 से, सर मतलब क्या किया उन्होंने, first 100 CR पे कर दिया, next 300 पे कर दिया, यहां पे कर दिया, 1.5, सर ऐसा उन्होंने क्यों किया, वाए, आपको नहीं लगता, अगर equity में investment कर नहीं है, तो you need a better fund manager, you need a good fund manager, क्योंकि equity में the decision making is very difficult, the decision making is very difficult, comparatively debt के अंदर the decision making is easy, debenture में invest कर रहे हो न, तो debenture के अंदर इतना खर्चा कोई allowed ही नहीं है, तो debenture के अंदर जो यह allowed expenditure है, यह हर एक जगह पे 0.25 से और कम करती है, और कम करती है, बाकि equity या फिर balance भी है, मतलब जो भी mutual fund equity में invest करेगा, बली balance का थोड़ा पाट कर है, तो उसको यह allowed है, और अगर only purely debt वाला है, तो उसके लिए हरेक लिमिट में 0.25 और कम कर दिया गया है, this is the maximum expense ratio allowed, this is the maximum expense ratio allowed, बहुत easy है, सबसे पहला question रहे है, what is expense ratio, the entire expenditure which the mutual fund has to incur, बली trustee बोलो, asset management company बोलो, registrar बोलो, auditor, इन सबकी salary हो गया, distributor के commission हो गया, उसके लाओ हमारा ख account maintain करते है, accountant की salary हो गई, यह सब चीज़े मिलाके, service tax बोल दो आप, आप अपना जो depository fee listing, सबको मिलाके total खर्चा है, उसके ओपर limit है, भाई साब, इससे आद आप खर्चा mutual fund के अंदर नहीं कर सकते हैं, बचावा पूरा पैसा इंवेस्टी करना है आपको, are we understanding, very easy, yeah, what you'll do is you won't pen it down, first you will read it, यहां से लेके यहां तक पूरा, बेटू चलो, यह पूरा पढ़ेंगे आप, शान्ती से, इसना है, यहां साम मजप खर्चाimana म मौत वर्चाशूच कर दो अभला तक the dungeon, हम वे दों नहीं कर दो सकते हैं, बचाशचा़ बचल झा जापको, फार्वाम से तूरा आपूरा है रहां है, ऊजरा जंड़ें हैं। सब्सक्राइब बहुत ही लड्डू है फॉर एग्जामपल में लिखा उनों और क्लारिटी जदी इसका मतलब क्या होते हैं कि 1% अलावड है मतलब इतना आप खर्चा यूज कर सकते हो 99% तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा वेरी इजी राइड येस यह पेंडाउन कर लेंगे लेफन साइड और मेरे साब से खुद से भी कर सकते हैं आपको मेरी जरूरत भी नहीं है हुआ है झाल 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 बागी के किसी का अब एक टॉपिक आ रहा है होल्डिंग पीरिड रिटर्न और इल्ड कल्कुलेशन पहले हम नुमेरिकल बात करो मैं आपके साथ फिर वो थेरी पढ़ेंगे थेरी बहुत इदी जाएगे अगर एक बार आपको नुमेरिकल समझ गया तो इसका मतलब क्या लग रहा है इकदम आराम से मैंने एक mutual fund को या किसी भी asset को या किसी भी share को मैंने कुछ समय तक hold करけ रखा मैंने उसको buy किया 1st January है उसको sell कर दिया 1st February को मैं उसको कितने समय के लिए hold करके रखा ये जब मैंने hold करके रखा इस holding period में मुझे उस पे कितना return मिला is holding period return बहुत easy holding period return, मान लीजे, मैंने आज एक mutual fund का unit 12 रुपए में खरीदा एक महीने बाद मैंने वो बेचा 15 रुपए में मेरा holding period return absolute amount में कितना हो गया 3 रुपीज, very easy मैंने एक mutual fund का unit खरीदा 12 रुपए में, खरीदा 10 रुपए में उसके बाद में मैंने उसको एक महीने बाद बेचा इस एक महीने के बीच में मुझे dividend भी मिला 2 रुपए का 2 रुपए का dividend मिला, मैंने 10 रुपीज में mutual fund का unit खरीदा था 15 दिन राद मुझे 2 रुपए का dividend मिला और एक महीने बाद मैंने उसको 15 रुपीज में बेच दिया 5 रुपीज का तो sell करने पे profit हो this is known as capital appreciation this is known as capital appreciation कि sir आपने 10 रुपए में buy किया आपने 15 रुपीज में sell किया तो मतलब जब आपने buy किया उस mutual fund की unit की price थी 10 जब आपने sell किया तब उसकी unit की price थी 15 this is known as 5 रुपीज is capital appreciation which you have realized और इसी बीच उन्होंने 2 रुपए का dividend भी दिया तो मेरा total return कितना हो गया 7 रुपीज हो गया तो holding period return is very easy कुछ भी नहीं है now this is return in absolute terms this is return in absolute terms now if at all we want return in percentage term कि भाइस साब percentage term में चीए एकदम आरा हम से अगर मैं इसी को return बोलता हूँ ध्यान से समझना दो लोगों ने investment किया पुरी class का focus यहाँ पर Mr. A ने भी invest किया Mr. B ने भी invest किया Mr. A ने invest किया 1000 रुपए एक mutual fund में investment in mutual fund यह share में भी investment किया तो same rule है मैं mutual fund का example हूँ हूँ कि mutual fund का chapter चल रहा है 1000 रुपए invest किया Mr. B ने invest किया 1 lakh रुपीज Mr. A ने invest किया 1000 रुपीज Mr. B ने invest किया 1 lakh रुपीज investment in mutual fund as on 1st January 18 ठेक है साथ dividend received जब आपने hold करकर का तब dividend मिला यहाँ पर मिला 50 रुपए का यहाँ पर dividend मिला 2000 अरे same mutual fund में नहीं किया गदो अलग-अलग mutual fund में invest किया A ने अलग mutual fund में निवेस्ट किया B ने अलग mutual fund में निवेस्ट किया तो A ने जिस mutual fund में निवेस्ट किया उसने 1000 रुपए इंवेस्ट किया उसको मिले 50 रुपए B ने किसी और mutual fund में निवेस्ट किया लाक रुपए उसको मिले 2000 रुपए as dividend. इन्होंने जब sell किया, जब इन्होंने investment sell किया, तब यह 1000 के हो गयते हैं? 1200 रुपए. और जब यह लाक रुपए का investment sell किया, तब यह लाक रुपए हो गया था, 1,00,100 रुपए. 1,00,100 रुपए. यह सिर्फ 100 रुपए का capital appreciation. दियान से समझता? मुझे बताओ. Total return in amount, कितना हुआ एक हा? 250? कोई तकलीफ नहीं है? भाई साब, 200 रुपए उसको capital appreciation का फाइदा हुआ, 50 रुपए का उसको return मिला. यहाँ पे total return कितना हो गया? 2,100. कि भाई साब, उसको 2,000 रुपए का dividend मिला, और 100 रुपए का capital appreciation मिला. यहाँ पे 250 का फाइदा है, वहाँ पर 2100 रुपए का फाइदा है. वहाँ पर 2100 रुपए का फाइदा है. ठीक है सर, बिल्कुल चाहिए. मुझे बताईए, किसने better investment किया? यह कैसे हो सकता है? total amount तो मुझे, इसका ज़्यादा दिख रहा है न? सर तो उसने investment भी ज़्यादा किया है न? तो एक चीज़ सर हमें सीखने को मिल रही है, कि सिर्फ amount देखकर, सिर्फ total return का amount देखकर, हम यह जज़ नहीं कर सकते, कि किसने better investment किया है? हमें एक और variable consider करना पड़ता है, that is the amount of investment. बिल्कुल सही है? सर हम सिर्फ यह चीज़ देखकर, जज़ नहीं कर सकते, कि किसने better invest किया है? हमें इसे भी consideration में लिना चाहिए. तो वहाँ पे concept आता है, holding period return का, द्यान से. अब सर, return कैसे calculate करें फिर? एक काम करते हैं, हम 250 rupees कमाएं, 2100 rupees कमाएं, इसको ऐसे नहीं देखते हैं. सर, 250 rupees कमाएं, 1000 rupees invest करके, और यहाँ पे 2100 rupees कमाएं, 10000 rupees invest करके, यह हो तो सर मज़ा आएगा. ठीक है? तो एक काम करते हैं फिर, 250 divided by 1000, कि 1000 लागे 250 मिला? and 2100 divided by 1 lakh, यह कितना आ गया? इन 200 कर देंगे आप दोनों तरफ, गाँवालों, 2.1, सर, बिल्कुल सही है, अब हम clearly judge कर सकते हैं, कि इसका return, holding period return, इसका holding period return हुआ है 25%, मतलब जितना पैसा invest किया, उसका 25 चका मिल गया, holding period return is 25%, wherein B का holding period return is 2.1%, कि अगर वहाँ पे invest किया, तो सिर्फ 2% मिला, अब हम clearly कह सकते हैं, कि यहाँ पे invest किया बेटर है, are you understanding, have you understood the concept of holding period return, ठीक है, अभी और complicated करते हैं, ठीक है, चलो, सर, यह चलो, आपकी बात ठीक लगी, अब अगर मैं कहता हूँ, तो लोग है बापस, Mr. A, Mr. B, Mr. A ने invest किया, घजार रुपए, Mr. B ने भी invest किया, Mr. A ने invest किया, A mutual fund में, Mr. B ने invest किया, B mutual fund है, दोनों ना अलग-अलग mutual fund में invest किया है, ठीक है सर, यह उनका investment हो गया, सर कोई dividend मिला क्या है, येस, बिल्कुल मिला, यहाँ पर dividend, इन्होंने investment किया है, 1-1-18 के दिन, 1-1-18 के दिन invest किया, A को dividend के रूप में मिले, 200 रुपए, B को dividend के रूप में मिले, 300 रुपए, क्या बात है, उसके बाद में, जब investment sell करने के बारी आई, A ने, ध्यान समझेंगे, A ने investment sell कर दिया है, 1-3-18, 1-1-1-18 पर sell कर दिया, उसको मिले यहाँ पर, 11-100 रुपए, ठेक है, B ने sell किया है, 1-12-18 के दिन, आफ्टर 11 months, या फिर मैं कहता हूँ, 1-1, और easy कर लेते हैं आपके लिए, 1-1-19, मतलब exactly एक साल बात बेचा है, उसको यहाँ पर मिले, 1200 रुपए, उसको मिले 1200 रुपए, ठीक है सर, return calculate कर लेते हैं, अब सले absolute terms में, return in amount, इसको 300 का फाइदा हुआ है, इसको 500, किसी को class में तो तक्रीफ नहीं आ लिए, 300-500 कैसे हैं, अरे सर कैसी बाते कर रहे हो आप, हजार में लिया 1100 में बेचा, 100 रुपए का फाइदा, 200 रुपए का डिविडिट मिला, 300 का फाइदा, हजार में लिया 1200 में बेचा, 200 का फाइदा, 300 का रिटर्न मिला, 500 का फाइदा, return in absolute terms तो समझ में आया, ठेक है सर, यह तो बहुत सही है, 300-500, which investment is better, पापे साब बात कर रहे हो, यहां तो B का माउंट जादा दिख रहा है, सर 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 सुनो सुनो, आप क्या holding period return निकालना है, दोनों का investment तो सेम है, चलो मैं holding period return निकालता हूँ, एकदम आराम से रुको एक बार, holding period return निकालना, मैंने 300 divided by 1000, कितना आ गया, 500 divided by 1000, 50%, कैसी बात देकर रहे हो, यह बेटर दिख रहा है, सर देखो सुनो, holding period return से भी हम satisfied नहीं है, क्यों नहीं है, सर उसमें भी आपने time period तो ignore हो जाता है न, time period नहीं हो जाता है, सर time period को भी यहाँ पे आप फॉर्मूले में incorporate करो, तब जाके हम कहते हैं कि हमें भी लग रहे हैं, माना इसने 50% दिया, बढ़ इसने 50% दिया, वन इयर में और इसने 30% दिया, टू मन्स में, तो सर आपको इसे भी consideration में लाना होगा, इसे भी आपको consideration में लाना होगा, now comes the final formula of holding period, रिटन बोलो या फिर उसका आप yield भी कह सकते हैं, सर उसमें time period को भी लाते हैं, ठेक है सर time period को भी लाते हैं, अब कैसे लाएंगे ध्यान से, यह 30% जो आया है, यह जो 30% आया है, एकदम आराम से, यह आया है, यह, आपको दो मन्त में मिला है, ध्यान से जमें कैसे formula लगाता है, यह आपको मिला है, टू मन्स में, और साल में, अगर इसको per annum basis पे convert करना है, तो per annum में total months कितने होते हैं, 12, एकदम आराम से, सर, यह हमको मिला है 2 months में, तो यह बी divided by 2, और साल में total months 12, तो यह हो जाएगा, कितना आगे बताओ, 13 to 12 divided by 2, 180, 180, 180% per annum का return है यह, कि इसका मतलब समझ रहे हैं, अगर यह पैसा साल भर तक invest करके रखते, तो हमें 180% का return मिलता, 180% per annum, ठीक है सर, अब इसका भी हम calculate करना चाहते हैं, 50% into, एकदम आराम से, कितने time period के लिए इन्वेस्टेट था? 12, साल में कितने होते हैं? 12, 12, 50% per annum, किसी भी return को, अगर आपको per annum calculate करना है, तो you need to multiply it by 12, and divide it by, जितने months के लिए यह investment किया था, इस तरह से आप उसका yield calculate कर पाते हैं, per annum basis पे, कि साल भर invest करके रखते, इस same return पे तो कितना मिलता? तो मिलता 180%, इसके अंदर आप इस formula में सब कुछ आ गया, इस formula में investment भी आ जाता है, इस formula के अंदर हमारा, जो period है, वो period भी आ जाता है, थोड़ा-थोड़ा समझ में आ रहा है, एक question देता हूँ, उकदम तबयत का, वो ट्राइ करते हैं, वो ट्राइ करते हैं, नहीं हो जाएगा, तो फिर मैं help करतूँगा, इसाला, इस question को solve करने की कोशिश करने हैं, एकदम आराम से देखो, rough में कर लो, कोई problem ही नहीं है, आपको सिर्फ मुझे, x का, y का और z का, तीनों का आपको मुझे, yield बताना है, या फिर holding period return कह सकते हैं, वो आपको calculate करके बताना है, थाज़ करने ही पताना हैं, एक्जाम में आगया, क्रोफ क्या कर सकते हैं सर क्या ऐसा क्वेस्टिन हमारे लेवल पर आया वाय कभी येस आया वाय उसमें तीन काल्कुलेशन नहीं दिये थे किसी एक काई काल्कुलेशन पूछा गया था ओल्ड से लिबस स्क्यॉर्टी स्लॉक अंदर सबसे पहले एक्स का क्याल्कुलेट करेंगे वाय और सेट को बात में बात करता है सिर्फ एक्स का ट्राय करने आपको इल्ड पर एनम इल्ड पर एनम आपको काल्कुलेट करना है अकेले में कोशिश करो नहीं आया तो कोई बात ही मैं ऐसे भी एक्स्ट्रीन करने वाला हूँ कोशिश करके देखो कर देखो चली है अन्यों गॉट दी आंसर के एक्स का रिटन कर एक्स रिटन कर रहेगा इनिवन in the class नोबडी येट एकदम आराम से एकदम आराम से रिटन का रहा हूं ये इड पर एनम मांग रहा हूँ है अपसे मैं आपसे रिटन का अमाउंट तो मांग रहा हूँ इड पर एनम तो आपको पूरा सब कैल्कुट करना पड़ेगा कि इल्ड पर एनम कि ट्राइ करिए कोई ले आता है तो बहुत अच्छी बात है अधर्वाइस हम डिस्कस तो करने ही बाले है कि आया अंसर स्टेप्स कैसे रहते हैं एक से इधर देखो सबसे पहले आप करेंगे रिटर्न का अब्सल्यूट अमाउंट कि इस व्यक्ति ने हुआ क्या क्या ध्यान से क्या अभी एक्स आपी को सॉल करने के लिए दूंगा मैं एक से अंदर एक व्यक्ति ने रमेश गोल ने इसके एक समीशल फंड में उसको कितना रिटर्न मिला एक काल्कुलेट करना है उसने फॉस्ट डिसेंबर डिस्टावन 16 को इन्वेस्ट किया आज क्या डेट है एने वी समझो एड़ डेट ऑफ इन्वेस्टमेंट उसने 10.5 के भाव से खरीदे मुचल फंड उसने 10.5 के रेट से मुचल फंड खरीदे उसने वन लाक रुपीज इन्वेस्ट किये और 10.5 की रेट थी था अब जब वो 31st मार्च की बात कर रहे है तब एने वी कितने किये 10.4 की फाइदा हुआ के नुकसान हुआ 10.5 में खरीदा 10.4 में बेचेंगे आज की मार्केट वैल्यू के इसाब से नुकसान हुआ और अभी तका डिविरेंट कितना मिल चुका है 1900 तो सबसे पहला question से हमें देखना पड़ेगा कि इसके अंदर capital appreciation या फ़र नुकसान कितना हुआ है वो इस कैसे calculate होगा हमने 1 lakh का investment किया divided by 10.5 मतलब 9523.8 इतने units हमने खरीदे इतने units हमने खरीदे आज हमने units को बेचेंगे तो कितने बेच पाएंगे 10.4 into 10.4 99047 मतलब 0.76 तो इसको बन round figure में 99050 भी ले सकते हो माइनस यह हमको आज पैसा मिलेगा और हमने इंवेस कितना किया था 1 lakh तो 950 रुपीज का आपका नुकसान हो चुका है एकदम आराम से आपका loss हो चुका है 950 रुपीज का पहले आप आराम से सोचो आपका time लो और मुझे बताओ कि यह loss calculate आप कर पारे हो नहीं कर पारे हो कि mutual fund 1 lakh में खरीदे थे और 10.4 में बेच रहे हैं तो हमारा loss हुआ है 950 का साथ में हमारा benefit यह हुआ है कि हमको dividend मिल गया है 1900 का तो हमारा net loss कम हो गया 950 का ही बच्चा नेट profit हो गया हमारा 950 का कोई जिल्दबाजी नहीं हर एक जना खुद से calculate करके बताओ कि आप यह कर पारे हो कि नहीं कर पारे हो यह loss 950 का कैसे आया है समझाए के नहीं समझाए हुआ है यह सब्सक्राइब आप यह सब्सक्राइब आप यह विद्दबगे नहीं है अए कि श्च्छ अब आपस समझाओंगा इसे कोडेंशन की बाति है पर यह भी खुद से ट्राय करिया 950 का loss कैसे आया है समझा है क्या आज मैंने एक दम आराम से एक लाग रुपए का इंवेस्ट कर दिया आज मैंने एक लाग रुपए इंवेस्ट कर दिया जब एक लाग रुपए इंवेस्ट की तब मैंने 10.5 के रेट से इंवेस्ट किया so my question to you is very simple my question to you is मैंने mutual fund के कितने units खरीदेगे ये बताओ मेरेको 1 lakh divided by 10.5 9523 अपन राउंड फिगर में 9524 ले ले लेते हैं बले इतना राउंड फिगर चलता है yield calculation में तो हमने 9524 units खरीदे आज अगर हम 9524 units बेचने जाते हैं तो उसकी market price कितनी है 10.4 into 10.4 कितने बिख पाएंगे 99049 so the point is हमारा नुक्सान हो गया न हमने इंवेस्ट हो कितना किया था 1 lakh रुपए आज 99,050 रुपीज ही recover कर पा रहे हैं इसका मतलब 950 का क्या हो चुका है loss इसका मतलब 950 का हो चुका है loss सबसे पहले जापको calculate करना है वो है number of units bought उसके बाद में आप आगे जाते हैं एकदम आराम से पूरी क्लास का फोकस है आप है सबसे पहले इस सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले करते है number of units bought number of units bought आप कैसे करते हैं कि भाई 1 lakh का investment किया है और वो हमने कितने में किया 10.5 में तो हमारा आजाता है 1 lakh divided by 10.5 9524 9524 units हमने खरीद है तो आज अगर इस investment को मैं sell कर दूँगा तो मेरी realized price क्या होगी investment को अगर आज मैं आप sell करता हूँ तो price क्या है market value of investment क्या है मेरी market value of investment sir 9524 multiplied by आज की rate क्या है 10.4 into 10.4 that gives me 99.050 049.6 राइन फिकर चलता है हम पर इतना तो 99.050 मेरा इतना है ये मेरा market value of investment हो गया मेरा actual investment कितना था 1 lakh तो मेरा loss on sell loss on sale अगर आज sell करता हो तो loss कितना हो जाएगा 950 dividend कितना हो चुका है मेरा 1900 तो मेरा net profit या loss कितना आ गया 950 मेरा आ गया net profit have you understood yet यहां तक समझा है अब ये तो हो गया sir मेरा net profit अब मुझे इससे calculate करना है मेरा yield next calculation है मेरा yield कैसा हैगा एकदम आराम से 950 मेरा total profit हुआ है ठेक है divide किससे करूँगा total investment से करता हूँ divided by 1 lakh into 100 कर दूँगा percentage terms में ले रहे है into 100 0.95 आ गया सबका 0.95 तक आ गया लेकिन ये परैनम नहीं है ना बीबी परैनम नहीं है कितने मंच के लिए इंवेस्ट के हमने 4 मंच साल में परैनम मतलब कितने 12 मंच 0.95 multiplied by divided by 4 2.85 is the answer so yield परैनम वोड़ बी 2.85 percent are you understanding no I will not be satisfied calculate why and tell me एकदम आराम से कोई जल्दबाज ही नहीं सब लोग काल्कुलेट करेंगे को प्रॉलम ही नहीं है वाई के अंदर सबसे पहले आपको आना है कि net profit loss कितना हुआ है फिर उसका yield काल्कुलेट करना है और जिसका हो गया हो जेड का करेगा एक दम आराम से मैं किसी से भी पूछूँगा आप लोग काल्कुलेट कर रहे हैं वाई का और जेड का मैं आप से दोनों चीजे पूछूँगा जेड में तो हाँ कैल्कुलेट करो जो भी है loss का percentage कैल्कुलेट करना है अगर जेड में loss है तो चल्द है ृभ आप लोग एवदा इंक शुन काल्कुलेट कर दो को को कैल्कुलेट झाल चलिए मुझे बताईए वाय का yield percentage कितना रहा है आपका 7.5 और कुछ आंसर है 10 परसेंट भी आंसर है और कोई 6 परसेंट भी आंसर है और कोई यह आंसर से इसके लावब किसी कोई आंसर है तो बोलो एकदा मारा हम से 10 तो आ गया ना जो आ गया उसके अलावा 10 आ गया राजा बिटा Z के अंदर क्या आया 24 एक आंसर है दूसरा 6 और बोलो और कुछ 7 यह है 26 और यह प्रॉफिट आया लॉस आया यह लॉस का परसेंट इसे ये ये में नेगेटिव यील्ड आई है ठीक है सर एकदम आराम से अब step by step जाते हैं जिनका गलत हुआ समझेंगे कैसे गलत हुआ सबसे वहले वाई के अंदर मैं पूछ रहा हूँ कितने यूनिट्स खरीदें 20,000 यूनिट्स खरीदें कोई question ही नहीं है भाई साब 2,00,000 का investment क्या है और एक यूनिट 10 रुपे का खरीदा ठीक है अगर आज मैं यह बेचता हूँ तो कितने मिकेगा 20,000 इंटू 10.10 तो यह आज बिकेंगे 2,00,000 में so loss on sale या फर यहाँ पर profit on sale profit कितना हो जाएगा 2,000 का profit हो गया dividend मिलाएगा 3,000 तो total profit कितना हो गया कोई व्यक्ति है जिसने आपर गलत किया गलती की तो गलती समझ में आई कोई ऐसा है जिसको आपर समझ में भी नहीं आ रहा मेरा गलत कैसे हुआ है सबको समझ में आगए 5,000 कैसे है 5,000 तक हम पहुँच गए अब सवाल आना है yield तक सबसे पहला सवाल 5,000 मेरा कितने period के लिए invested है उड़ गए कुछ लोग जिन्होंने देखा ही नहीं था यह January में investment हुआ है 1st January January, February, March 3 months के लिए invested है 5,000 divided by 2,000 very good 2,000 into 100 into 12 divided by 3 that gives you the answer of 10% जिनका गलत हुआ है गलती समझ में आई है सर हमने यह देखा ही नहीं गलती है समझ में आ रहे है वो लोग पहले से उड़ गए है जैड के अंदर समझ में आगे क्या गलत हो रहा है ठीक है चलो अब जैड की बात करो तो same सब से लह है units 10,000 units जो लोग गलत है वो यहाँ पर ध्यान तो पर कोई प्रॉल्म ही निए 10,000 units उसके अद में मार्केट वैल्यू आज क्या हो जाएगी 98,000 नाइटी थाओजन 98,000 98,000 तो मुझे बताँ मेरा प्रॉफिट अन से लुआ है लॉस हुआ 2000 का हो गया लॉस और कुई दिविरेंट मिला क्या तो मेरा नेट प्रॉफिट या लॉस आ रहा है लॉस ओफ 2000 ठीक है 2000 का लॉस है इसमेरा इंवेस्मेंट कितना लगा 1,00,000 इन्टू 100 2% इन्टू 12 डिवाइड बाई 1 कुछ भी नहीं 24% का आपका लॉस आया है तो इस नेगेटिव 24% है रहा है एक फॉर्मूला भी आपको आयात करने की जरूरत नहीं है एकदम स्लोचिकली सम्झो सबसे पहले आपनको अमांट अफ लॉस काल्कुलेट कर लिए अमांट अफ लॉस पर आगए फिर ऑफ कोर्स भाई साब अगर मैं investment नहीं लूँगा तो हम कभी compare ही नहीं कर सकते हैं A और B का example ले है था कि अगर उनने अलग-अलग amount invest के है तो हम उनको comparable ही नहीं है तो फिर उनका investment denominator में ले लिया फिर per annum calculate करना है तो multiplied by 12 divided by number of months invested are you understanding now I want you to pen down a question कहाँ पर pen down करेंगे सर आप pen down कर सकते हैं 12.11 पर 12.11 पर उपर pen down कर लीजे 12.11 पर मैं कुछ भी नहीं लिखवाने वाला हूँ anyways ये question pen down कर लो ये question pen down कर लो I'm sorry इधर हम कुछ भी नहीं लिखने वाल है आपको चाहां लिखने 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 लो अब मैं कुछ भी आपको लिखवाने वाला नहीं है तो जहां भी आपको जगह आपको पर पर पैंड़ाउन कर सकते हैं इस chapter में और ये question pen down कर लीजे ये question और last question देखा वो वैसे CA का question है लेकिन CS के अंदर II question उसके अंदर A की मतलब जैसे कि इसमें 2 calculation है पिछले question में 3 था वैसा एक calculation है तो logic तो वही लगाना है सिंगल डबल ट्रिबल पर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है पूरा question पैंड़ाउन कर लेंगे इंदाथ से आपको इसका answer सिर्फ रफली calculate नहीं करना है आपको जैसे कि ये column है उसके नीचे column बना लें गया और जैसे कि units, amount investment और वो column wise proper structured format में आपको solve करने की कोशिश करने है अजिए में करने का, करने की पिर्फ रॉपने के लिए छाहिए अंजिए अंजिए बना यून है आपको जो नहीं है आपको और तो पर दनना और पर को निक्टर आने पोड़ेंगे मैं इसको पुटान प्रणाकी जाओंगों आज पोलोपो ज कुनेका पढ़तामान आपकत दूप्धार सिस्गेयों किया आपकार दूप्रों सब्सक्राइब। से था सता। में तब दी। तुट शो बापिन को सू परको पनाना यह सा एक कि हात्य वाइट एस्डि को अखके है कर सकते हैं प्रेशन कालिया ने? जल्दी से कर लो यारो यारो प्रेशन कालिया ने? झाल झाल